pakistan के सिंध प्रांत के मातली जिले में 25 मार्च को करीब 500 हिंदुओं को जबरन dharam parivartan करा इस्लाम कबूल कराया गया। dharam parivartan कराए गए लोगों में से अधिकतर वो लोग थे जो भारत में शरण लेने आए थे, लेकिन लॉन्ग टर्म वीजा न मिलने के कारण उन्हें pakistan लौटना पड़ा था। जबरन dharam parivartan का ये कार्यक्रम pakistan के पूर्व राष्ट्रपति और सेना प्रमुख जनरल परवेज मुशर्रफ की पार्टी ऑल pakistan मुस्लिम लीग के पदाधिकारियों ने आयोजित कराया। खबर मिली है कि ऑल pakistan मुस्लिम लीग के पदाधिकारियों ने हिंदुओं के 50 परिवारों मतलब 500 लोगों पर दबाव बनाया और उसके बाद उन्हें जबरन इस्लाम कबूल कराया। हैरानी की बात यह है कि जब pakistan में 500 हिंदुओं का जबरन dharam parivartan कराया जा रहा था, उससे सिर्फ पाँच दिन पहले ही जिनेवा में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में सिंध प्रांत में अल्पसंख्यक हिंदुओं पर हो रहे अत्याचारों और dharam parivartan पर चिंता जताई जा रही थी। इस सत्र का संचालन मुस्लिम कैनेडियन कांग्रेस के फाउंडर और लेखक तारिक फतेह ने किया था। वहीं सत्र में मुख्य वक्ता के तौर पर world सिंधी कांग्रेस के चेयरपर्सन रुबीना शेख ने बताया कि किस तरह से सिंध में हिंदुओं पर अत्याचार किए जा रहे हैं और उनका जबरन dharam parivartan कराया जा रहा है। कार्यक्रम के दौरान सभी परिवारों को एक बड़े से शामियाने में इकट्ठा किया गया। इनमें पुरुष, महिलाएं और बच्चे शामिल थे। इसके बाद मंच पर पीर मुख्तियार जान सरहदी, पीर सजाद जान सरहदी और पीर साकिब जान सरहदी ने कलमा पढ़ा, जिसे सभी हिंदुओं को दोहराने के लिए कहा गया। इस पर सभी हिंदुओं ने कलमा दोहराया। इसके बाद सभी लोगों ने उन्हें नए मुस्लिम बनने की मुबारकबाद दी। बता दें कि भारत सरकार ने pakistan से आए 5000 विस्थापितों को साल 2005 में नागरिकता प्रदान की थी। फिलहाल 15,000 के करीब विस्थापित लॉन्ग टर्म वीजा पाने के लिए दिल्ली और संबंधित जिलों में भटक रहे हैं। राजस्थान से पिछले तीन सालों में एक हजार तीन सौ उन्नासी हिंदू विस्थापितों को pakistan वापस लौटना पड़ा है। ताज़ा dharam parivartan की घटना भी उन्हीं हिंदुओं के साथ घटी है जो भारत में वीजा न मिलने के कारण वापस लौट गए थे।